अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। पिछले लेसन में हमने active and passive voice के बारे में उसकी जो बेसिक थी उसको हमने सीखा, उसका इंट्रोडक्शन कि active and passive voice basically होता क्या है। आज का जो लेसन है पर्टिकुलरली इसमें हम सीखने वाले हैं कि active voice को passive voice में कैसे चेंज किया जाता है, कैसे बदला जाता है, क्या फार्मूलाज होते हैं with special reference to present tense. ठीक है, Present tense में जितने भी टेंसेज आते हैं, Present Indefinite वगैरह वगैरह। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं हम वीडियो की तरफ। सबसे पहले अच्छा, ये जो हमने पिछले वीक डिस्कस कर ली थी कि active passive की डेफिनेशन क्या होती है, जिसने नहीं देखी वो वीडियो तो मेक श्योर करें कि वो वीडियो जाके देख लें। ठीक है, इसमें आपको स्ट्रक्चर बताया गया था कि सब्जेक्ट क्या होता है, वर्ब क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है। ठीक है, और बताया गया था कि क्या किया जाता है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट से रिप्लेस कर दिया जाता है पैसिव में करते हुए। ये होपफुली चीज़ें आपको जो है क्लियर थी। ठीक हो गया। आज का जो लेसन है वो पर्टिकुलरली हमने क्या करना है, हमने फॉर्मुलेशन को देखना है with special reference to present tense. तो Present tense में आपको याद होगा टेंसेज आप लोग पढ़ चुके हैं। आप में से जिन स्टूडेंट्स ने टेंसेस के लेसन को नहीं देखा वो प्लेलिस्ट से जाके टेंसेस के लेसन को देख लें ताकि आपको तमाम टेंसेस का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। तो आपको याद होगा Present tense में चार तरह की कैटेगरीज थी। पहली कैटेगरी क्या थी, Present Indefinite, या फिर हम इसको प्रेजेंट सिंपल टेंस भी कह सकते हैं। ठीक है, इसके अंदर क्या होता है, लाइक सब्जेक्ट होता है, जैसे कि she writes first form होती है और ऑब्जेक्ट होता है, सिंपल। तो ये active voice है, she writes a letter. अगर मैंने इसी को passive voice में कन्वर्ट करना है तो क्या होगा, आपको पता है लेटर क्या होता है, ऑब्जेक्ट। अ लेटर क्या है, ऑब्जेक्ट है। तो ये ऑब्जेक्ट है, आपको बताया गया था पिछले लेसन में कि ऑब्जेक्ट ने क्या होना है, सब्जेक्ट से क्या हो जाना है, रिप्लेस हो जाना है। ठीक हो गया, यानी कि यहाँ पर active voice में सब्जेक्ट पहले है और ऑब्जेक्ट लास्ट में है, और passive voice में क्या होगा, ऑब्जेक्ट शुरू में आ जाएगा और सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, लास्ट में आ जाएगा। तो देखें active voice में था she writes a letter, passive voice में क्या हो जाएगा, a letter is written by her. ठीक है, she writes a letter, a letter is written by her. अच्छा, इसमें आप चीज़ देखना, इज़ एक एक्स्ट्रा आ गया। तो passive voice करते हुए यहाँ पर जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ होते हैं वो इज़, आर और एम होते हैं, और रिटन कौन सी फॉर्म है, थर्ड फॉर्म है। ठीक है, ये फॉर्मूला थोड़ा बहुत आपको समझाया गया था, आपको बाकी रट्टा भी लगाना पड़ेगा, ऑब्वियसली हर चीज़ को आ, समझा दिया जाता है, लेकिन ये फॉर्मूला आपको याद करना पड़ेगा। Like she writes a letter, अगर आपने इसको पैसिव में कन्वर्ट करना है तो आपने क्या करना है, सबसे पहले ऑब्जेक्ट लगा देना है, फिर आपने इज़ लगा देना है। अब अ लेटर है तो उसके साथ आर तो लगेगा नहीं, एम भी नहीं लगेगा, अंडरस्टूड बात है, एक है तो इज़ लगेगा। तो बस आपको ये याद रखना है, इज़ एम, इज़ एम या फिर आर, और फिर साथ में थर्ड फॉर्म आएगी वर्ब की, सिंपल। तो राइट की थर्ड फॉर्म क्या है, राइट रोट रिटन है। ठीक है, बाय हर, बाय का आपको पिछले लेसन में बताया गया था, और शी को जो है आपको बताया गया था हमने किस में कन्वर्ट करना है, हर में। ही को किस में करना है, हिम में करना है। ठीक है, तो they eat an apple, an apple is eaten by them, ये दूसरी एग्जाम्पल है। होपफुली आप क्लियर हैं। I love you, you are loved by me.
तो I love you में क्या है? आई क्या है? सब्जेक्ट है, लव क्या है? वर्ब है, यू क्या हो? ऑब्जेक्ट है। तो यू यहाँ पर क्या हुआ? ऑब्जेक्ट से मतलब इसकी जगह रिप्लेस हो गई, आर लव्ड हो गया, ठीक है। यू के साथ हमेशा क्या आता है? आर आता है, इज़ नहीं आता, याद रखिएगा ना एम आता है। तो होपफुली Present Indefinite Tense में कैसे वॉइस चेंज होती है ये अब आपको क्लियर है। इसकी आपने क्या करना है, कमेंट बॉक्स में एक एक एग्जांपल बना के खुद लिखनी है, जिसका एक active voice का सेंटेंस लिखना है और एक उसका पैसिव बना के खुद अपने दिमाग से लिखना है। I will check it myself. उसके बाद जो दूसरा प्रेजेंट की कैटेगरी है वो क्या है? Present continuous tense. Present continuous tense क्या होता है? वो टेंस जो कि वो प्रेजेंट की हाल जो जारी होता है, आपको पता है, आप टेंसेस में अच्छे से सीख चुके हैं। इसकी जो बेसिक स्ट्रक्चर होती है वो क्या होती है? She is like subject होता है, हेल्पिंग वर्ब इज़ या फिर एम या फिर आर होता है, और वर्ब के साथ जो है I N G आ रहा होता है फॉर्म फर्स्ट फॉर्म के साथ, और आखिर में ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। तो ये तो आपको अच्छे से पहले से रटी हुई है चीज़। अब इसी को अगर हमने passive voice में कन्वर्ट करना तो होगा वही कि अ लेटर यानी ऑब्जेक्ट शुरू में आ जाएगा, ठीक है, बाय हर वाला अगेन वही रहेगा। और यहाँ पर आपने जैसा कि Present Indefinite में देखा था इज़ रिटर्न आ रहा था ना, तो यहाँ पे बीइंग का एडिशन हो गया, ठीक है। तो आपने बस ये याद रखना है प्रेजेंट कंटिन्यूस करते हुए are being, is being, am being, ठीक है। तो हमने जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ करना है वो क्या यूज़ करना है? Is being, are being और एम बीइंग। ये आपने थोड़ा सा रट्टा लगाना है, आपको लगाना पड़ेगा, इसलिए हम आपको थोड़ा थोड़ा करके FVA में चंक्स में पढ़ाते हैं ताकि आपको याद रखने में, मेमोराइज़ करने में हेल्प मिल सके। तो इसको हम दोबारा रिपीट करते हैं। She is writing a letter, a letter is being written by her, a letter is being written by her. अगर मैं कहूँ she is not writing a letter, तो इसको हम कैसे करेंगे change? She is, a letter is not being written by her, simple. They are eating an apple, an apple is being eaten by them. अब आप कहेंगे कि यहाँ पे तो आर लगा हुआ था, यहाँ इज़ क्यों लग गया? तो देखिए यहाँ पे आर दे के साथ लगा था, दे वो ज़्यादा लोग थे, और यहाँ पे एप्पल, एन एप्पल है, एप्पल तो देखिए यहीं के, तो उसके साथ क्या लगेगा? इज़ लगेगा। तो आपने कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना चीज़ों को लेकर। Am I eating a mango, देखिए हो सकता है कि आपको एक सवालिया जुमला मिल जाए, क्या मैं एक आम खा रही हूँ? Am I eating a mango, is a mango is being eaten by me, is a mango being eaten by me, is नहीं आएगा, इज़ एक शुरू में आ गया तो बाद में नहीं आएगा। Is a, is a mango being eaten by me, आखिर में क्वेश्चन मार्क। वेरी सिंपल। आप एक दफ़ा गो थ्रू हो जाएंगे, आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो क्या होगा कि आपके लिए आपकी ज़ुबान पे चढ़ जाएगा और आप आराम से इसको कर सकेंगे। और स्पेशली अगर आपकी रीडिंग की आदत है तो फिर तो ये आपके लिए बिल्कुल भी मसला नहीं होगा। इसका भी आपने सेम क्या करना है, Present continuous Tense की भी एक एग्जांपल आपने नीचे लिखनी है, उसका एक active जुमला, एक active voice में जुमला और एक पैसिव बनाना है, और ये अपने माइंड से बनाना है, प्लीज़ नो चीटिंग, इसको मैं खुद चेक करूँगी। उसके बाद है Present Perfect Tense, ये तीसरा, तीसरी कैटेगरी है Present Tense की, ठीक है, जिसमें क्या होता है कि ऐसा मतलब काम जो ऑलरेडी माजी में हो चुका है, सॉरी हाल में हो चुका है, रिसेंटली हाल में जो कंप्लीट हुआ है, लेकिन उसका असर अभी भी है। अगर फिर भी इस टेंस को आपने अच्छे से पढ़ना है तो आप टेंसेस की सीरीज़ में जाके देख सकते हैं। Like she has finished the work, उसने काम कंप्लीट कर, वो अपना काम मुकम्मल कर चुकी है।
The work has been finished by her. अब इसमें आप देख रहे हैं वहाँ पर प्रेजेंट कंटिन्यूस में बीइंग लग रहा था, यहाँ B double E N been लग रहा है। तो यहाँ पे आपने याद रखना है हैज़ बीन और हैव बीन। क्या इसमें आपने रट्टा लगा लेना है कि हैज़ बीन और हैव बीन जो है वो दो हेल्पिंग वर्ब्स हैं जो कि Present Perfect Tense को active voice से passive voice में चेंज करते हुए इस्तेमाल होंगे। She has finished the work, the work has been finished by her. ठीक है, और अगर इस तरह से हमें कहना हो they have eaten an apple, an apple has been eaten by them. अब आप देखें यहाँ पर दे के साथ हैव आ रहा था, एन एप्पल के साथ हैज़ आएगा। इसमें होपफुली किसी को कोई किसी किस्म की कोई क्वेरी नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, समझ में आ रहा है कि एप्पल है एक है तो उसके साथ हैज़ ही लगेगा। ठीक है, सिंगुलर के साथ हैज़ लगेगा, प्लूरल है तो उसके साथ क्या लगेगा, हैव लगेगा। ठीक है, तो they have eaten an apple, an apple has been eaten by them. Have you broken the glass, क्या आपने ग्लास तोड़ा है? Has this glass been broken by you, क्या ये ग्लास आपसे टूटा है? देखें बात वही सेम है, लेकिन होता क्या है कि पैसिव में हम ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट से क्या कर देते हैं, रिप्लेस कर देते हैं। ये आपको पिछले लेसन में बताया गया था। ये थोड़ा सा ज़्यादा ब्यूटीफाई हो जाता है और आप एक एडवांस्ड इंग्लिश सीखने की कैटेगरी की तरफ जा रहे हैं, इसलिए आपको ये सीखना ज़रूरी है। इसकी भी Present Perfect Tense की भी आपने एक एक एग्जाम्पल को नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना है। बेसिकली आपका ये होमवर्क है छोटा सा जो आपने करना है कि नीचे कमेंट बॉक्स में आपने एक एग्जाम्पल Present Indefinite या प्रेजेंट सिंपल की, एक प्रेजेंट कंटिन्यूस की और एक प्रेजेंट परफेक्ट की आपने active की लिखनी है, active voice का लिखना है और दूसरा उसको पैसिव में आपने चेंज करना है। I would really appreciate ऐसा आप करें। ऐसा करने से होता है कि आपके सबकॉन्शियस में सिंक हो जाता है फार्मूला और आपको याद रखने में हेल्प होती है और आप फ़ौरन जो है वो प्रैक्टिस कर लेते हैं। ठीक हो गया, तो आज के लिए, आज के लेसन के लिए इतना ही इनफ है। हम चाहते तो एक ही लेसन में सारे टेंसेस कवर कर लेते, लेकिन एक खिचड़ी बन जाएगी जो कि अच्छा नहीं है। हम चाहते हैं हम FVA के अंदर स्टूडेंट्स को चंक्स में पढ़ाएं ताकि उनको रिटेन करने में प्रॉब्लम ना हो, वो अच्छे से रिटेन कर पाएँ। तो आने वाले जो लेसन्स हैं उनमें हम बाकी के टेंसेस के बारे में सीखेंगे। अच्छा, अब आप, आपका एक सवाल होगा कि प्रेजेंट का जो चौथा टेंस था यानी कि प्रेजेंट परफेक्ट, परफेक्ट कंटिन्यूअस, वो कहाँ गया? तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगी उसके ऊपर ये एप्लीकेबल passive voice नहीं होता, उस पर एप्लीकेबल ये नहीं है। ठीक है, होपफुली आज का लेसन आपको अच्छा लगा। Give it a thumbs up, channel को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने नहीं किया हुआ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।